हे बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो बच्चों आज हम लोग class 11 Physics NCERT का मोश chapter number 3 that is motion in a straight line start करने जा रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम लोग स्टार्टिंग में शुरू करेंगे पहले तो इंट्रोडक्शन से। ठीक है, इंट्रोडक्शन दैट इज 3.1। तो बच्चों इसका पहले हम लोग इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, बेसिकली ये क्या है, क्या होता है इसमें और ये क्या है, मतलब चैप्टर पहले चैप्टर जो चैप्टर का नाम है पहले उसको हम लोग समझते हैं। तो बच्चों मोशन, मोशन का मतलब पहले हम लोग समझते हैं। तो मोशन में क्या होगा, सपोज बच्चों आपका एक ये बॉडी है, ये एक बॉडी है और ये बॉडी एक पोजीशन पर है, कहीं ना कहीं पे रखा हुआ है, ठीक है, कहीं ना कहीं पे है वो, तो वो एक पोजीशन पर है, ठीक है। अब क्या हुआ बच्चों, उस बॉडी ने अपना पोजीशन को चेंज कर दिया with respect to time. Time के हिसाब से, टाइम जैसे जैसे बढ़ा वैसे उसने अपना जो बॉडी है उसका पोजीशन, उसने अपना पोजीशन चेंज कर दिया, वो यहाँ पे आ गया। तो बच्चों अभी ये जो पोजीशन है इसका क्या पोजीशन चेंज हुआ? हाँ हो गया। किसके हिसाब से हुआ? विद रिस्पेक्ट टू टाइम हुआ। तो आपका इसको हम लोग, इसको ही हम लोग क्या बोलेंगे, मोशन में बॉडी। जब भी आपका बॉडी का पोजीशन, बॉडी का पोजीशन चेंज होता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, उस चीज को हम लोग बोलते हैं वो बॉडी जो है वो आपका मोशन में रहेगा। ठीक है, ये समझा, ये बॉडी आपका मोशन में। अब इन अ स्ट्रेट लाइन की बात की जाए, इन अ स्ट्रेट लाइन मतलब वो बॉडी किसी भी एक एक्सिस पे चल रही है, हम लोग क्या बोल सकते हैं, दैट से वो एक्स एक्सिस पे चल रही है। ठीक है, तो बॉडी एक स्ट्रेट लाइन में चलती है, तो वही हो गया आपका एक motion in a straight line. अब बच्चों यहाँ पे क्या होता है कि एक टर्म आता है इस, इस चैप्टर का दूसरा, इसको हम लोग बोलते हैं काइनामेटिक्स भी बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, काइनामेटिक्स। अब देखो, अब बच्चों क्या होता है कि ये बॉडी यहाँ से यहाँ पे आया, बॉडी मूव हुआ। अब बॉडी ये जो मूव हुआ उसका कॉज क्या था, what was this, what was this cause कि जो बॉडी यहाँ से वो यहाँ पे आ गया, उसका क्या कॉज था? तो इसका कॉज पता करने के लिए बच्चों हम लोग चैप्टर नंबर 5 पढ़ेंगे, that is laws of motion. इसका कॉज क्या है, ये क्यों मूव हुआ बॉडी। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं काइनामेटिक्स। इस चैप्टर का दूसरा नाम है काइनामेटिक्स। काइनामेटिक्स मतलब क्या, बॉडी आपका मोशन में है, है ना, मोशन में। तो ये बॉडी जो मोशन में है उसका मैथमेटिकल फॉर्म्स क्या आएँगे, जैसे आपका इसका डिस्प्लेसमेंट आएगा, वेलोसिटी आएगा, एक्सेलरेशन आएगा, इसके सारे मैथमेटिकल फॉर्म आएँगे। ठीक है, तो जो भी इसके मैथमेटिकल फॉर्म आएँगे बॉडी जो मोशन में है उसको हम लोग बोलेंगे काइनामेटिक्स।
ये समझा बच्चों? तो ये आपका इंट्रोडक्शन था। अब एक और चीज़, बॉडी आपका स्ट्रेट मोशन में है, स्ट्रेट लाइन में है, तो उसको हम लोग बोलते हैं लीनियर मोशन, ठीक है बच्चों। और उसका जो दूसरा नाम है, जो स्ट्रेट चलता है बॉडी, उसका दूसरा नाम क्या रहेगा? रेक्टिलीनियर मोशन। रेक्टिलीनियर मोशन, इसको हम लोग रेक्टिलीनियर मोशन भी बोलते हैं, ठीक है। तो याद रहेगा, ओके। तो रेक्टिलीनियर मोशन कभी भी आया तो कंफ्यूज मत होना कौन सा मोशन है, ये लीनियर मोशन ही है, स्ट्रेट मोशन ही है, ठीक है। तो चलिए आगे शुरू करते हैं, आगे देखते हैं बच्चों। जो आपका अगला टॉपिक है वो आपका है position, path length and displacement, that is 3.2 वाला टॉपिक। तो इसमें हम लोग देखते हैं सबसे पहला क्या है आपका पोजीशन है, फिर पाथ लेंथ, फिर डिस्प्लेसमेंट। अब ये तीनों जानने से पहले हम लोग एक, एक वर्ड जानते हैं, एक टर्म जानते हैं, that is frame of reference, ठीक है बच्चों, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब ये बहुत आता है, ये बहुत बार आता है मैकेनिक्स में फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो ये आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस को अच्छे से समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो देखो मैं आपको सिंपल एग्जांपल लेता हूँ। सपोज ये एक ट्रेन का डब्बा है, कौन सा डब्बा है? ट्रेन का डब्बा। ये ट्रेन का डब्बा रुका हुआ है, ये चल नहीं रहा है, रुका हुआ है। अब इसमें दो जन, दो लोग हैं, ठीक है, दो लोग हैं, एक ये, एक ये, दो लोग मैंने बत-, बना दिया, ठीक है, आसानी से बना दिया मैंने तो लोग, है ना, इंसानों को तो मैंने इजीली बना दिया यूँ करके। अब क्या होता है कि ये जो बंदा है ये वाला, ये इधर जा रहा है, ठीक है, और ये जो बंदा है वो इधर जा रहा है। तो इस बंदे के हिसाब से ये बंदा मूव कर रहा है, इधर ये, ये साइड में मूव कर रहा है, उसकी तरफ, उसकी तरफ मूव कर रहा है, और इस बंदे के हिसाब से ये बंदा उसकी तरफ मूव कर रहा है, ठीक है, इतना समझा। तो इस बंदे के हिसाब से ये बंदा मोशन में है और इस बंदे के हिसाब से ये बंदा भी मोशन में है। तो इन, इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, इस मोशन को ही हम लोग बोलते हैं रिलेटिव मोशन, ठीक है बच्चों, रिलेटिव मोशन, ठीक है, ये याद रहेगा कि मतलब दो बॉडी एक दूसरे के हिसाब से मोशन में है, दो बॉडी एक दूसरे के हिसाब से दोनों मोशन में है, इसको हम बोलेंगे रिलेटिव मोशन। अब बच्चों क्या होता है कि ये जो रिलेटिव मोशन हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, वो एक डब्बे में हो रहा है, ठीक है। अब एक बात बताओ, क्या इस बंदे के हिसाब से ये डब्बा फिक्स है कि मूव कर रहा है? ये डब्बे की, डब्बे के अंदर की मैं बात कर रहा हूँ, इस बंदे के हिसाब से फिक्स है, और इस बंदे के हिसाब से ये डब्बा फिक्स है कि मूव कर रहा है? फिक्स ही है ना, डब्बे के अंदर है ये लोग, ट्रेन के डब्बे के अंदर है और ट्रेन रुका हुआ है फिलहाल, ठीक है, फिक्स है ना। ये इतना समझा, सिर्फ ये दोनों आपस में मूव करते हुए दिख रहे हैं, बट डब्बा तो उधर ही का उधर ही फिक्स है ना यार, इन दोनों के हिसाब से फिक्स है। तो बच्चों कभी भी हम जो ऑब्जर्वर होता है, ये दोनों यहाँ पे ऑब्जर्वर है, ठीक है, इस अगर इस ऑब्जर्वर, दोनों जो भी ऑब्जर्वर होता है बच्चों, ऑब्जर्वर के हिसाब से अगर कोई भी फ्रेम फिक्स रहता है, कोई भी फ्रेम फिक्स रहता है, तो उस फ्रेम को हम लोग बोलते हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। ये समझा बच्चों, मतलब एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस है जिसके अंदर मोशन हो रहे हैं, you can say relative motion हो रहे हैं। इतना समझा फ्रेम ऑफ रेफरेंस। ये मैंने एक एग्जांपल दिया, एक और एग्जांपल मैं लेता हूँ। ये समझ गया ना बच्चों, ये वाला एग्जांपल, ठीक है। अब मैं दूसरा एग्जांपल लेता हूँ जो कि आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है एग्जांपल, ठीक है, एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। तो बच्चों मैं दूसरा एग्जांपल लेने जा रहा हूँ। दूसरा एग्जांपल क्या है कि सपोज ये एक ग्राउंड है या road, you can say ground है समझ लो, ठीक है। एक गाड़ी कैसे बनाते हैं यार, गाड़ी मैं बना देता हूँ, ठीक है, कैसे भी गाड़ी बना रहा हूँ आप समझ लेना कि वो गाड़ी ही है, ठीक है। हाँ ये गाड़ी है, ठीक है, ये ग्राउंड है। अब यहाँ पे एक बंदा खड़ा है, यहाँ पे एक बंदा खड़ा है और इस गाड़ी के अंदर ए, ए, ये ले लो भाई, चलो इसका, अरे यार कैसा बना दिया है, गाड़ी बनाने नहीं आता है, ठीक है। अब इस गाड़ी के अंदर एक बंदा बैठा हुआ है, बैठ के वो गाड़ी चला रहा है, ठीक है, गाड़ी चला रहा है, उसका टायर पे, आ, उस पे टायर पे बोल रहा हूँ यार, स्टीयरिंग पे वो, हाँ, हैंड, हैंडल, हैंडल जो भी है वो गाड़ी चला रहा है, ठीक है। सो अभी देखो बच्चों यहाँ पे ये जो गाड़ी है वो आगे की तरफ जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, क्या इस बंदे के हिसाब से ये गाड़ी और ये जो बंदा है यहाँ पे, ये दोनों ही मोशन में है ना, ये तो बात समझ में आता है। तो अभी इस बंदे के हिसाब से अगर मैं इस ऑब्जर्वर की बात करूं तो इसके लिए फिक्स क्या है, इसके लिए फिक्स ये ग्राउंड है, है ना, ये ग्राउंड मूव नहीं कर रहा है, बल्कि इसके लिए ये गाड़ी और ये बंदा मूव कर रहे हैं आगे। तो इसके हिसाब से ये, ये गाड़ी और ये बंदा मोशन में, मोशन में, और फिक्स क्या है, ये ग्राउंड फिक्स है। तो इसके हिसाब से, ये बंदे के हिसाब से जो इसका जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस रहेगा वो क्या रहेगा, ग्राउंड रहेगा। ठीक है बच्चों, ये किसके लिए रहेगा, इस बंदे के लिए रहेगा फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब मैं इस बंदे की बात करता हूं जो गाड़ी के अंदर बैठा है। तो जो गाड़ी के अंदर बैठा है उसके लिए क्या गाड़ी मूव कर रही है? गाड़ी के, वो तो गाड़ी के अंदर है ना यार, उसके लिए ये ग्राउंड और ये बंदा पीछे की तरफ मूव कर रहे हैं। अगर उसकी मैं बात करूं तो उसके हिसाब से ये बंदा और ये जो ग्राउंड है वो पीछे की तरफ मूव कर रहा है, मतलब उसके हिसाब से ये जो गाड़ी है, ये जो गाड़ी के अंदर जो बैठा है वो फिक्स है। ठीक है, तो इस बंदे के हिसाब से जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस हुआ वो ये गाड़ी होगा। तो इस बंदे के हिसाब से फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होगा, ये गाड़ी, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। ठीक है बच्चों, ये समझ गया। फ्रेम ऑफ रेफरेंस डिपेंड करता है आपका क्या कंडी-, कौन से कंडीशन में। ठीक है, तो इस बंदे के हिसाब से ये ग्राउंड और ये, ये ग्राउंड जो है आपका और ये बंदा मूव कर रहे हैं। ठीक है, और ये दोनों ही हम लोग रिलेटिव मोशन में बोलेंगे। इसके हिसाब से ये मूव कर रहा है, इसके ये बंदे के हिसाब से ये मूव कर रहा है, तो इसको हम लोग रिलेटिव मोशन बोलेंगे। ठीक है, अब मैंने बोला था कि एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस में होता है रिलेटिव मोशन, तो यहाँ पे आप फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या ले सकते हो कि ये पूरा एक अर्थ है, earth, earth, you can see earth. तो यहाँ पे आपका अर्थ फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो जाएगा, है ना। इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस आप मेन फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या लोगे यहाँ पे इन दोनों के हिसाब से, क्योंकि ये दोनों रिलेटिव मोशन में, तो आपका अर्थ आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस आ जाएगा। क्योंकि सबसे जो मेन, आपका क्या बोल सकते हैं, मेन रेफरेंस जो होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, हम लोग अर्थ को ही लेते हैं। अगर बाहर किसी को कंडीशन, जैसे ऐसे कैसे कंडीशन, ऐसा आप कंडीशन लेते हो ना, तो अगर रिलेटिव मोशन आप लेते हो तो उसके हिसाब से फ्रेम ऑफ रेफरेंस अर्थ आ जाएगा। ठीक है, इतना समझा। तो ये कंसेप्ट था बच्चों फ्रेम ऑफ रेफरेंस का। ठीक है, अभी हम लोग आते हैं position, path length and displacement पे। ओके, तो बच्चों पहले हम लोग पोजीशन देखते हैं क्या होता है। ठीक है, अब क्या होता है कि कोई भी जो आपका एक घर का कोना ले लो, घर का कोना, घर पता है ना, घर, उसका एक कोना ले लो, एक कॉर्नर। तो अगर एक कॉर्नर में देखोगे तो एक लाइन ऊपर रहता है, एक लाइन इधर रहता है और एक लाइन ये साइड में रहता है, है ना। मतलब ये थ्री डी में रहता है, थ्री एक्सिस में रहता है। इसको आप बोल सकते हो एक्स, इसको ऊपर वाले को बोल सकते हो वाई और ये वाले को बोल सकते हो जेड। तो थ्री एक्सिस में आपका रहता है। तो कोई भी अगर स्पेस में कोई भी चीज़ रहता है ना, तो वो थ्री डी में ही रहता है। ठीक है, टू डी में नहीं रहता है, थ्री डी में रहता है। हम लोग कभी कभी टू डी में लेते हैं। टू डी मतलब क्या होता है कि सिर्फ दो एक्सिस में, और थ्री डी मतलब क्या होता है कि वो तीनों एक्सिस में है। वो जो ऑब्जेक्ट है कोई भी, वो थ्री डी में है, मतलब थ्री डायमेंशनल में, मतलब तीनों एक्सिस पे।
ठीक है। तो ऐसे ही अगर कोई ऑब्जेक्ट है, अगर कोई सपोज यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, तो थ्री डी में तो मैं यहाँ पे पॉइंट लेके बता नहीं सकता। सपोज यहाँ पे एक पॉइंट है, या यहीं पे पकड़ लो आप, तो अगर वो यहाँ पे पॉइंट है तो एक एक्स से एक कोऑर्डिनेट पे होगा, वाई से एक कोऑर्डिनेट पे होगा और जेड से एक कोऑर्डिनेट पे होगा, है ना। तो सपोज मैं उस पॉइंट को मैं यहीं इधर ही ले लेता हूँ, तो वो एक्स से एक सपोज फिफ्थ फाइव कोऑर्डिनेट पे रहेगा, सॉरी वाई से फाइव कोऑर्डिनेट पे रहेगा, एक्स से थ्री कोऑर्डिनेट पे रहेगा और जेड, जेड यहाँ पे, यहाँ पे जो मैंने बताया था पॉइंट, तो जेड से वो, ये जेड का कितना आप कुछ भी ले सकते हो, फोर कोऑर्डिनेट पे रहेगा। तो ये पॉइंट जो है आपका, वो उसका जो पोजीशन है, उसका जो पोजीशन है वो कौन बताएगा, एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो जो कोई भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन क्या बताता है, ये तीन एक्सिस बताता है, X Y Z axis. With reference उसका क्या लेते हैं, किसके रेफरेंस में लेंगे हम लोग, इसके रेफरेंस में ये ओरिजिन रहेगा, ओरिजिन के रेफरेंस में रहेगा, ठीक है। इसको हम लोग रेफरेंस पॉइंट भी बोलते हैं। इसको हम लोग रेफरेंस लेके, मतलब इसको अगर रेफरेंस लेते हैं तो ये तीन होगा, ये पाँच होगा, ये चार होगा, अगर इसको रेफरेंस लिया तो, ठीक है। क्या पता रेफरेंस कहीं और भी रहेगा, लेकिन मैं रेफरेंस इसको ले रहा हूँ, मतलब ओरिजिन जीरो इसको ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया आपका रेफरेंस पॉइंट, ठीक है बच्चों। तो रेफरेंस पॉइंट के हिसाब से ये जो कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड, ये कोऑर्डिनेट मुझे बताएगा कि ये पोजीशन, ऑब्जेक्ट का पोजीशन कहाँ पर है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट। इतना समझा बच्चों, ठीक है। तो अभी हम लोग आते हैं आपका next topic, that is path length. Position समझ में आ गया। पोजीशन क्या होता है कि एक रेफरेंस पॉइंट के हिसाब से कोई भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन एक्स वाई जेड के कोऑर्डिनेट में हमें मालूम पड़ता है, ठीक है। ये हो गया आपका पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट। अब हम लोग नेक्स्ट पे आते हैं पाथ लेंथ। अब बच्चों आपका ये टॉपिक हो गया पोजीशन। अब हम लोग पाथ लेंथ पे आते हैं, अगला टॉपिक पाथ लेंथ। तो इसके लिए पाथ लेंथ, अब देखो जो पाथ लेंथ होता है उसको हम लोग डिस्टेंस भी बोलते हैं बच्चों, ठीक है, वो याद रखना। हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्टेंस भी बोलते हैं, ठीक है। मैं इधर ही डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये हो गया आपका डिस्प्लेसमेंट। दूसरा मैं ले लेता हूँ displacement, okay, path length displacement. तो एक क्या करता हूँ, डिस्प्लेसमेंट के लिए थोड़ा ज़्यादा जगह चाहिए मुझे, तो मैं यहाँ पे एक लाइन बना देता हूँ। एक लाइन बना दिया मैंने, ठीक है। ये लाइन सपोज ये ज़ीरो है, ये रहेगा फोर्टी, ये रहेगा एट्टी, एट फोर फोर जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी। चलो वन ट्वेंटी लेते हैं, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं, इतने में समझ में आ जाएगा। अब देखो बच्चों, ये पॉइंट आपका ओरिजिन है, ठीक है। ये पॉइंट आपका मैं लेता हूँ, लेट से ओ ले लिया मैंने, ये क्यू लेता हूँ और ये चीज़ मैं पी लेता हूँ, ठीक है। तो देखो अभी पाथ लेंथ को मैं डिस्टेंस भी बोलता हूँ बच्चों, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पाथ लेंथ को मेरा दूसरा क्या नाम है मेरा, उसको हम डिस्टेंस भी बोलते हैं, और ये चीज़ होता है डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्टेंस बेसिकली अगर मैं बात करूँ तो जो पाथ लेंथ होता है वो होता है एक्चुअल पाथ कवर्ड होते हैं। एक्चुअल मतलब जो पाथ आप चल रहे हो। अब जैसे मैं बात करूँ, अगर कोई बॉडी है वो ओ से, पॉइंट ओ से, इसको हम लोग जीरो भी है, पॉइंट ओ से स्टार्ट हुआ और वो पी पे आया, तो मेरा पाथ लेंथ कितना हो गया, पाथ लेंथ कितना हो गया बताओ, प्लस वन ट्वेंटी है ना, प्लस वन ट्वेंटी, क्योंकि ये सब प्लस में है, प्लस वन ट्वेंटी। अब वो जो बॉडी यहाँ से यहाँ पे गया, अब वो रिटर्न यहाँ से पॉइंट क्यू पे आया, तो कितना हो जाएगा, इन दोनों के बीच का गैप कितना है, फोर्टी है ना, फोर्टी गैप है, तो plus forty that will be one sixty, plus one sixty, ठीक है, ये समझा। तो मेरा पाथ लेंथ क्या हुआ कि यहाँ से यहाँ पे गया, वो भी डिस्टेंस मैंने लिया, और यहाँ से वो, यहाँ से मतलब मैं ऐसा घूम के नहीं आ रहा हूँ, मैं उसी पे आ रहा हूँ, उसी, उसी के ऊपर आ रहा हूँ, उसी के ऊपर आया यहाँ पे, उसी के ऊपर रिटर्न यहाँ पे आया, तो मैंने टोटल डिस्टेंस लिया, कितना लिया मेरा, यहाँ से यहाँ पे आया, फिर यहाँ से यहाँ पे आया, टोटल डिस्टेंस मेरा वन सिक्सटी हो गया। मतलब पाथ लेंथ मुझे क्या बत-, बताता है कि वो आपका actual, actual covered distance, actual covered distance, ठीक है। तो ये मेरा बच्चों पाथ लेंथ बताता है, ठीक है। ये आपका हो गया पाथ लेंथ और you can say distance. अब मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करता हूँ, ठीक है, डिस-, डिस्प्लेसमेंट की बात करता हूँ। अभी यहाँ डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट हमेशा याद रखना बच्चों, जो डिस्प्लेसमेंट होता है, मैं उसको डीसी ले रहा हूँ, डिस ले रहा हूँ, डिस्प्लेसमेंट होता है वो होता है चेंज इन पोजीशन, ठीक है, चेंज इन पोजीशन। अब चेंज इन पोजीशन हम लोग हमेशा किससे दिखाते हैं, किससे दिखाते हैं, फाइनल पोजीशन जिसको हम एक्स टू बोलते हैं, minus initial position, final position minus initial position, जिसको हम लोग क्या लिखते हैं, डेल्टा एक्स। अब डेल्टा एक्स, डेल, ये जो चीज़ है डेल्टा, ये रिप्रेजेंट क्या करता है कि जो आपका पोजीशन है उसमें चेंजेस हुआ है, ये मुझे ये बताता है। जो डेल्टा है ना वो वही बताता है कि पोजीशन में चेंज, मतलब बेसिकली चेंजेस बताता है, ठीक है। तो ये फाइनल पोजीशन एक्स टू को हम लोग फाइनल पोजीशन बोलेंगे माइनस इनिशियल पोजीशन, ये आपका डिस्प्लेसमेंट होता है। और अब फाइनल पोजीशन कौन से टाइम पे क्या रहेगा, टाइम टी टू पे क्या रहेगा ना, और इनिशियल पोजीशन एक टाइम टी वन पे क्या रहेगा। तो final position at a time T two minus initial position at a time T one, ठीक है। तो ये आपका डिस्प्लेसमेंट होता है। डिस्प्लेसमेंट बेसिकली क्या होता है, delta x, that is final minus initial. हमेशा फाइनल माइनस इनिशियल ही रहेगा, ठीक है। हमेशा क्या होगा, final, final minus initial position. अब बच्चों इसमें क्या होता है कि यहाँ पे, यहाँ पे देखो, अगर मेरा x two is greater than x one, अगर मैं इसकी बात करूँ, एक्स टू अगर ग्रेटर है एक्स वन से, तो मेरा जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो प्लस में रहेगा, है ना। अगर ये बड़ा रहेगा इससे तो बेसिकली जो टोटल आएगा वो मेरा प्लस में ही रहेगा। लेकिन अगर एक्स वन बड़ा रहा तो एक्स टू से, एक्स टू से अगर ये बड़ा है इससे, तो छोटा माइनस बड़ा करोगे तो माइनस में आएगा आंसर, ठीक है। हाँ, तो डिस्प्लेसमेंट आपका प्लस माइनस में आता है क्योंकि ये मुझे चेंज इन पोजीशन बताता है, final position minus initial position बताता है, ठीक है। तो अब क्या होता है बच्चों, जो ये अब मैं डिस्टेंस पे आता हूँ पहले, डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस वो मुझे सिर्फ एक्चुअल डिस्टेंस कवर बताता है, वो मुझे डायरेक्शन नहीं बताता कि कौन से डायरेक्शन में गया, ठीक है। मतलब इसको मैं क्या बोलूँगा कि ये जो डिस्टेंस है वो है आपका स्केलर क्वांटिटी। ये कौन सा क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी। अब ये स्केलर क्वांटिटी क्या होता है, जो सिर्फ वैल्यू बताता है, सिर्फ क्या बताता है, वैल्यू एक बताता है, एक नंबर बताता है, मतलब उसका कोई डायरेक्शन नहीं बताएगा कि वो ये साइड में जा रहा है, मतलब वो प्लस एक्सिस पे जा रहा है, ये, ये आप इसको आप एक्स एक्सिस पकड़ कर चलो, ठीक है। तो ये क्या, एक मिनट है, रफ हो गया ये। तो जो डिस्टेंस है मुझे ये नहीं बताएगा कि वो मेरा प्लस एक्सिस पे जा रहा है या माइनस एक्सिस पे जा रहा है, ठीक है। ये साइड पॉजिटिव है, ये साइड नेगेटिव है, तो डिस्टेंस मुझे ये बिल्कुल नहीं बताया कि वो प्लस में जा, प्लस एक्सिस की तरफ जा रहा है या वो माइनस एक्सिस की तरफ जा रहा है, वो डिस्टेंस मुझे नहीं बताएगा, ठीक है। वो सिर्फ मुझे वैल्यू बताएगा, सिर्फ ये जो नंबर्स है ना, 40 हो गया, plus one twenty, plus eighty, plus one twenty, या प्लस अगर रिटर्न आया तो प्लस वन सिक्सटी, वो रिटर्न यहाँ तक आया तो प्लस, यहाँ तो वन सिक्सटी था, यहाँ तो आया तो 200 है ना, यहाँ तक आया तो 240 है ना। अगर यहाँ से यहाँ पे गया फिर वहाँ से यहाँ तक आया तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 240 में डिस्टेंस की बात किया 240 होगा। अब उसमें जो डायरेक्शन से लेना देना नहीं है, ठीक है, पर डायरेक्शन से आपको इसमें लेना देना है डिस्प्लेसमेंट में।
तो जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो आपका होता है वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है बच्चों, कौन सा क्वांटिटी होता है? वेक्टर क्वांटिटी, जो कि मुझे मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड तो बताता ही है, एक वैल्यू मतलब एक नंबर बताता ही है, प्लस डायरेक्शन बताता है। ठीक है, प्लस डायरेक्शन भी बताता है कि मेरा वो प्लस एक्सिस पे जा रहा है कि माइनस एक्सिस पे जा रहा है। ठीक है, ये समझा। अब बच्चों यहाँ पे जो है एक चीज बहुत वापस नोट कर लेना कि यहाँ पर जो है इसमें ये स्ट्रेट लाइन का मोशन है ना, मतलब या तो इधर आएगा तो इधर, तो मतलब सिर्फ एक ही एक्सिस का मोशन है। तो अगर एक ही एक्सिस का मोशन है तो अगर मैं बोलूँ यहाँ चल रहा है तो मैं समझ जाऊँगा कि वो प्लस पे जा रहा है, ये यहाँ पे सब प्लस है ना, प्लस पे जा रहा है। अगर यहाँ पे जाएगा तो मैं समझ जाऊँगा माइनस में जा रहा है। मतलब ये साइड में अगर मेरा आपका ऑब्जेक्ट जा रहा है, ऑब्जेक्ट आपका ऑब्जेक्ट का मोशन ये साइड में, तो आप क्या समझोगे कि वो माइनस में जा रहा है, माइनस एक्सिस, एक्स एक्सिस की तरफ जा रहा है। और ये साइड में ऑब्जेक्ट चल रहा है तो आप क्या समझोगे कि प्लस एक्सिस की तरफ जा रहा है। तो इसके लिए हम लोग जो इसका डायरेक्शन है वो हम लोग प्लस और माइनस से बताते हैं, ये समझा, क्योंकि वो एक ही एक्सिस का है। अगर मैं तीन एक्सिस की बात करता बच्चों, तीन एक्सिस पे रहता, वो थ्री डी में रहता या टू डी में रहता, तो मैं थ्री डी की बात करता हूँ। जैसे मैं बोला स्पेस में अगर वो घूमता तो स्पेस वाला भी आपको आएगा सब, मोशन इन अ प्लेन है इसके आगे वाला चैप्टर, तो उसमें आपका आएगा। ठीक है, तो अगर उसमें मैं वेक्टर की बात करता, उसमें डायरेक्शन की बात करता, तो हमारे तीन, एक आई कैप होता है, एक जे कैप होता है, एक के कैप होता है, ये तीनों टर्म आ जाते हैं। तो आई कैप जो है वो मुझे एक्स का डायरेक्शन बताता है, मतलब वो एक्स एक्सिस पे चल रहा है। वाई का मुझे, जे कैप का मुझे वो वाई, जो वाई मैंने वाई एक्सिस का डायरेक्शन बताता है, और के कैप मुझे जेड एक्सिस का डायरेक्शन बताता है। ठीक है, आई कैप मुझे एक्स एक्सिस का डायरेक्शन, जे कैप मुझे वाई एक्सिस का, के कैप मुझे जेड एक्सिस का। और वहीं यहाँ पे माइनस लगा दिया तो, अगर मैंने यहाँ पे माइनस लगा दिया तो माइनस एक्स एक्सिस का, माइनस जे लगा दिया तो माइनस वाई एक्सिस का, माइनस के लगा दिया तो माइनस जेड एक्सिस का डायरेक्शन बताता है। डायरेक्शन के लिए हम लोग ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं कब, जब थ्री एक्सिस की बात हो रही हो, मतलब थ्री डायमेंशनल की बात हो रही है। तो यहाँ पे वन डायमेंशनल अपन देख रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो आप लोग कंफ्यूज मत होना किसमें, one dimensional, two dimensional and three dimensional. ये जो पूरी दुनिया है वो थ्री डायमेंशनल की होती है, थ्री डायमेंशनल में हम देखते हैं। ठीक है, बट जो हम लोग मोशन अभी पढ़ रहे हैं, मोशन वो वन डायमेंशनल का ही पढ़ रहे हैं। ये जो यहाँ पे इन स्ट्रेट लाइन मतलब क्या, एक ही डायमेंशन, एक ही डायमेंशन मतलब क्या, मतलब या सिर्फ एक ही एक्सिस, तो हम लोगों ने सिर्फ यहाँ पे एक्स एक्सिस कंसिडर किया हुआ है। टू डायमेंशन मतलब कोई भी दो एक्सिस आ जाएगा, या तो एक्स वाई आएगा, या तो वाई जेड आएगा, या तो, या तो, अ, एक्स जेड भी आ सकते हैं। तो ये टू डायमेंशन हो गया। टू डायमेंशन मतलब कोई भी दो एक्सिस पे चल रहा है, कोई भी दो एक्सिस पे।
और थ्री डायमेंशनल आ गया मतलब बच्चों क्या होगा कि एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस से हमको कंसिडर करना है उस ऑब्जेक्ट को, ठीक है। तो ये मैं तीनों एक्सिस से बताया, ये हम लोग डायरेक्शन के लिए हम लोग ये यूज़ करते हैं। इतना समझा बच्चों? अभी मैं ये थोड़ा रफ करता हूँ, इतना आप, आप नोट कर लेना, जो भी मैं आपको बता रहा हूँ आप नोट कर लेना, अपने हिसाब से नोट कर लेना। फिर चाहिए तो आप टेक्स्ट बुक भी रीड कर लो, टेक्स्ट बुक इस, वही तो इसके लिए तो मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ ताकि आप जो टेक्स्ट बुक रीड करते हो वो समझ में आने लगे अब क्या रीड कर रहे हो। क्योंकि बेसिकली क्या होता है बच्चों, NCERT जो रीड करते हैं वो, वो बोलते हैं कि मतलब NCERT रीड करने लायक नहीं है, लेकिन नहीं, NCERT को आप एक बार नहीं तीन बार रीड करते हो ना तो ईजीली समझ में आ जाता है। लेकिन वो उसी को और ईजी करने के लिए मैं आपको पहले समझा देता हूँ, फिर आप एक, एक बार और रीड कर लोगे ना बच्चों तो NCERT easily समझ जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, इतने ये समझ में आ गया। तो आगे देखते हैं, आगे मैं और, और भी है डिस्प्लेसमेंट का। तो बच्चों मैंने अभी तक आपको क्या बताया कि अगर आप सिर्फ वन डी से डील कर रहे हो तो वन डायमेंशन के लिए अब मुझे डायरेक्ट, अगर मुझे वन डायमेंशन का डायरेक्शन बताना है तो उसका डायरेक्शन के लिए मैं या तो प्लस लूँगा या तो माइनस लूँगा। माइनस मुझे क्या बताएगा कि वो एक्स एक्सिस के इस तरफ जा रहा है, और प्लस मुझे क्या बताएगा कि वो एक्स एक्सिस के इस तरफ जा रहा है, ठीक है। तो ये मुझे डायरेक्शन बता देगा वन डायमेंशन में, ठीक है। तो अब बच्चों क्या है कि अब मैं उसका एग्जांपल ये जो मैंने लिया था वो हम लोग एग्जांपल कंसिडर कर लेते हैं क्या होता है, ठीक है। तो ये मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला था कि पहले वो ओ से पी, पी पर गया, तो जब ओ से वो पी पर गया तो उसका मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन क्या होगा, प्लस वन ट्वेंटी ही होगा। मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, डायरेक्शन क्योंकि प्लस, प्लस यहाँ पे मैंने प्लस क्यों लिखा, प्लस क्यों लिखा, प्लस मैंने यहाँ पे क्यों लिखा, आप सोचो, ये दोनों ऐड किया ना यार, इसके लिए मैंने प्लस लिखा और कुछ नहीं। इसका ज़्यादा इसमें ध्यान मत लगाओ क्योंकि इसको हम लोग सिर्फ 160 पे देखेंगे, ये 160 है, हम लोग सिर्फ इसकी वैल्यू की बात करेंगे, ठीक है, समझे। अब जितना भी प्लस नहीं भी लिखो तो चलता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ओके, समझा, ओके। तो यहाँ पे आपको कोई साइन बताने की ज़रूरत नहीं है, ना प्लस ना माइनस, जितना डिस्टेंस कवर करता है खाली उतना ऐड करना है, उतना नंबर लिखना है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको प्लस लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये प्लस फोर्टी क्यों किया है, क्योंकि वो वापस इत-, ये वापस 120 से 80 पे आया था ना, तो इसके लिए प्लस फोर्टी हुआ। तो यहाँ पे आपको सिर्फ नंबर से मतलब होता है, प्लस माइनस से मतलब नहीं रहता है, बट यहाँ पे मुझे मतलब रहेगा, ठीक है। तो इसको मैं प्लस वन ट्वेंटी क्यों लिया, क्योंकि वो यहाँ से यहाँ पे गया और वो पॉजिटिव डायरेक्शन में गया ऑब्जेक्ट, ठीक है, फ्रॉम ओ से लेके पी तक गया और पॉजिटिव डायरेक्शन में गया, इसके लिए मैं प्लस वन ट्वेंटी लिया। अब बच्चों वापस वही ऑब्जेक्ट जो है बॉडी, वो पी से क्यू पे आया, पी से क्यू पे आ गया, तो वो अभी वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पे जा रहा है, है ना, नेगेटिव एक्सिस पे आ रहा है। तो मैं क्या लूंगा बच्चों, माइनस, डायरेक्शन बताने के लिए वो माइनस लूंगा। तो माइनस कितना, कितना पीछे गया वो, ना ना ना, ये समझ गया ना, प्लस वन ट्वेंटी यहाँ से यहाँ पे आया, ठीक है, इतना समझ गया। अब दूसरा, दूसरा जो है ये, ये ओ से लेके पी तक गया था, और दूसरा, दूसरा है वो पी से क्यू आ रहा है, ओ से पी जा रहा है फिर पी से क्यू आ रहा है, वो कंडीशन, ठीक है। पहला ये ओ से, पहला कंडीशन ये था ओ से पी की तरफ गया। अब दूसरा कंडीशन में क्या लेंगे कि वो ओ से पी के, पी के पास आया और पी से क्यू के पास। तो देखो बच्चों, डिस्प्लेसमेंट जो रहता है, डिस्प्लेसमेंट जो रहता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि फाइनल माइनस इनिशियल रहता है, ठीक है। तो इसमें यहाँ से यहाँ पे आया और यहाँ से यहाँ पे आया, तो इसमें फाइनल कौन सा है, कौन सा है फाइनल? पहले वो यहाँ से यहाँ पे आया और वो यहाँ से यहाँ पे आया, तो इसमें फाइनल कौन सा है? Can you explaining which is the final? कौन सा फाइनल है बताओ? इसमें फाइनल 80 है, ठीक है, फाइनल इसमें 80 है, और इसमें इनिशियल कौन सा है? इनिशियल कौन सा है? लगाओ दिमाग लगाओ यार, इनिशियल कौन सा है? तो बच्चों देखो, देखो ध्यान से, तो इनिशियल आपका यहाँ पे जीरो रहेगा। अगर मैं टोटल डिस्टेंस की बात करूँ, यहाँ से यहाँ पे आया फिर यहाँ से यहाँ पे आया, तो अगर मैं टोटल डिस्टेंस की बात करूँ तो स्टार्ट तो यहीं से हुआ था ना, है, तो 80 माइनस जीरो होगा, that is 80 होगा, प्लस 80 होगा, ठीक है, सॉरी प्लस 80 माइनस जीरो प्लस 80। तो ये, ये मैंने कौन सा कंडीशन लिया, जब ओ से पी पे गया फिर रिटर्न, रिटर्न किस पे आया, रिटर्न क्यू पे आया, ओ से पी पे गया और रिटर्न क्यू पे आया, तो ये मैं इसके लिए कंडीशन लिया। अब एक और आप यहाँ पे कंडीशन लगा सकते हो, क्या कि मेरा सिर्फ वो यहाँ से यहाँ डिस्टेंस मुझे जानना है, ये मुझे जाने दो, ये यहाँ से आया, ये जो यहाँ से यहाँ पे आया ना वो वाला डिस्टेंस जाने दो, मुझे सिर्फ यहाँ से जो यहाँ पे गया ना वो डिस्प्लेस, उसका डिस्प्लेसमेंट जानना है। तो उसका डिस्प्लेसमेंट जानने के लिए आप रेफरेंस पॉइंट आप जीरो को ही कंसिडर करोगे, ठीक है। तो मेरा यहाँ पे इनिशियल तो ये रहेगा, यहाँ पे फाइनल ये रहेगा, मैं सिर्फ यहाँ से यहाँ की बात कर रहा हूँ, ये पूरा डिस्टेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब ओ से पी पे, पी पे की तरफ गया, ओ से पी पे गया और पी से क्यू पे आया, ये मैं पूरे की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे पे तो यही आएगा क्योंकि स्टार्ट इधर ही से हुआ था ना, जीरो से हुआ था और एंड यहाँ पे हुआ, तो X two minus X, X one delta X हो ना, बट मैं सिर्फ इन दोनों की बात कर रहा हूँ, इन दोनों के बीच का बात कर रहा हूँ, यहाँ से वो यहाँ पे आया, तो एक्स वन ये रहेगा और एक्स टू ये, तो क्या आएगा X two minus X one, तो एक्स टू क्या है eighty minus one twenty, that is minus forty. तो ये माइनस फोर्टी मुझे क्या बताता है, ये जो डायरेक्शन है किधर जा रहा है, वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पे जा रहा है। ये माइनस फोर्टी मुझे ये बताया कि वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पे जा रहा है, समझे समझे, ये मुझे ये माइनस मुझे ये बताएगा।
तो बस यही है डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का मेन ये, ये समझा ना डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, ठीक है, समझ गया। और साइन बताने के लिए कि डायरेक्शन बताने के लिए हम लोग प्लस और माइनस यूज करते हैं, ये याद रखना, ठीक है। ओके, अब एक बेसिक डिफरेंस आपको मैं बता देता हूँ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का। तो ये आपको आप चाहिए तो आप कॉपी कर सकते हो, ठीक है, अपने बुक में जैसा भी आपको समझा वैसे ही आप अपने ओन वर्ड्स में कॉपी करो, क्योंकि कैसा होता है बच्चों, अगर आप अपने ओन वर्ड्स में लिखते हो ना चीज़ें, तो आपको वो चीज़ें समझ आती है। मतलब अगर आपको समझा हुआ है चीज़ें तो आप ओन वर्ड्स में भी लिख सकते हो, समझ गया मैं क्या बोलना चाहता हूँ कि अगर आप वो चीज़ें समझे हुए हो, माफ़ करना वापस बोलने के लिए, सॉरी फॉर रिपीटिंग द एक ही चीज़, ठीक है। तो अगर आपको समझा हुआ है, ठीक है, कोई भी चीज़, तो आप अगर ओन वर्ड्स में भी उसको लिख सकते हो। ये समझ में आ गया मैं क्या बोला? ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब दोनों का मैं डिफरेंस बता देता हूँ, सिंपल, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का। तो बच्चों डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में पाथ लेंथ का मतलब डिस्टेंस होता है, याद रखना। तो दोनों में फर्क क्या है बच्चों? सपोज, सपोज, सपोज अगर मेरा कोई ऑब्जेक्ट है, वो यहाँ से लेके यहाँ पे मोशन किया, ठीक है, यहाँ से लेके वो यहाँ पे चला, ये ऐसा गया, वो रास्ता आपका ऐसा है, रास्ते होते हैं ना काफी ऐसे टेढ़े मेढ़े मेढ़े, वो सीधा रास्ता भी तो हो सकता था ना, लेकिन वो ऐसा रास्ता है, है ना, कोई कोई रास्ते होते हैं मतलब कोई टेढ़े मेढ़े करके जाते हैं, वो सीधा भी तो हो सकता था। तो वैसे ही सपोज एक टेढ़ा रास्ता है, वो ऐसा गया है, कर्व शेप में गया, यू शेप में गया, तो यहाँ पे जो डिस्टेंस होगा, यहाँ पे जो डिस्टेंस होगा वो ये पूरा होगा, क्योंकि मैंने बताया वो पाथ लेंथ होता है, जो भी पाथ कवर किया ना, ये आपका डिस्टेंस होगा, ये आपका डिस्टेंस होगा, क्योंकि ये पूरा पाथ, ये मैंने बताया ना पाथ लेंथ, मतलब ये जो भी पाथ कवर करेगा ना, ये पूरा डिस्टेंस होगा। अब डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट हमेशा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है, याद रखना, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक फाइनल तक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपका ये रहेगा, तो ये चीज़ आपका डिस्प्लेसमेंट रहेगा, ठीक है बच्चों, ये चीज़ आपका डिस्प्लेसमेंट रहेगा। ओके, तो इससे मुझे क्या मालूम पड़ता है कि डिस्टेंस, अब देखो एक और एग्जांपल लेता हूँ, आपका एक ऑब्जेक्ट यहाँ से लेके यहाँ तक गया, यहाँ से यहाँ गया, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे दोनों इक्वल है, है ना, यहाँ से मैं बोला यहाँ पे यहाँ तक गया, तो डिस्टेंस और यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट दोनों इक्वल है, बट यहाँ पे क्या डिस्टेंस बड़ा है, distance is greater than displacement. तो इससे मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूँ कि जो आपका डिस्टेंस रहता है, डिस्टेंस जो आपका डिस्टेंस रहता है वो हमेशा ग्रेटर रहता है या इक्वल रहता है किसके, डिस्प्लेसमेंट के।
ठीक है, ये याद रहेगा। डिस्टेंस जो रहेगा वो हमेशा ग्रेटर रहेगा या इक्वल रहेगा डिस्प्लेसमेंट के, ये दो कंडीशन से मुझे यही मालूम पड़ता है। तो ये चीज़ बहुत नोट करने वाली चीज़ है, ठीक है, very important note, very important note, distance is always greater than और इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट। ठीक है बच्चों, you can say यहाँ पे एक मैग्नीट्यूड लगाना है, क्योंकि इन दोनों का क्या, हम डायरेक्शन की तो बात नहीं करते, डिस्प्लेसमेंट का आप डायरेक्शन की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, तो मैग्नीट्यूड लगा देना, magnitude, magnitude of displacement, magnitude, किसी हम वैल्यू की बात करते हैं ना, तो magnitude of distance is greater than equal to magnitude of displacement, और डिस्टेंस में सिर्फ मैग्नीट्यूड ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैग्नीट्यूड नहीं लगाओगे तो भी चलेगा, यहाँ पे मैग्नीट्यूड लगा देना इसके पास, क्योंकि इसके पास डायरेक्शन भी रहता है। तो आप क्या बोल सकते हो, तो distance is greater than equal to magnitude of displacement, ठीक है, क्योंकि ये तो स्केलर क्वांटिटी मैंने पहले बताया, ये वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहाँ पे दोनों आता है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। तो वेरी नोट पॉइंट आप लिख लेना। अब आगे देखते हैं इसमें क्या है, ठीक है बच्चों। अब बच्चों एक और मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ कि सपोज ऑब्जेक्ट यहाँ से आया, यहाँ से स्टार्ट हुआ, पूरा ऐसा ऐसा राउंड मार के, राउंड मारा, राउंड मारा, सर यहाँ पे आके वापस रुक गया, ठीक है। कोई भी आप, आप ही समझ लो, ऐसा खाड़ी पे, आ, गोल गोल ग्राउंड होता है, अब राउंड मार रहे हो तो यहाँ से आए, यहाँ से आए, वापस यहाँ पे आ गए, तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या होगा, ये डिस्टेंस पूरा यहाँ से जो यहाँ पे ये जो पूरा सर्कल है ना, डिस्टेंस आपका वो डिस्टेंस रहेगा। तो ये आपका डिस्टेंस बेसिकली क्या हो जाएगा, टू पाई आर, सर्कमफ्रेंस पता है ना, सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल, तो डिस्टेंस आपका रहेगा, बट यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट क्या होगा बताओ, what is the displacement over here, होगा ही नहीं। यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो आपका जीरो रहेगा, डिस्प्लेसमेंट will be zero, क्योंकि यहाँ पे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है ही नहीं, और जहाँ से स्टार्ट हुआ था वहीं पे आके रुक गया, तो there is no shortest distance, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे जीरो होगा। तो डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो हो सकता है बट डिस्टेंस कभी जीरो नहीं होगा, ठीक है बच्चों। जब ऑब्जेक्ट चला ही नहीं है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों ही जीरो, सीधी सी बात है ना, मैं चलने की बात कर रहा हूँ। अगर वो ऑब्जेक्ट कोई भी बॉडी चला है तो आपका डिस्टेंस हमेशा रहेगा, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है। डिस्प्लेसमेंट जीरो कब होगा, जब वो सर्कल जहाँ से स्टार्ट किया वहीं पे आके रुक गया तभी, ठीक है। तो ये भी आप अपने, अपने जैसे, जैसा आप मतलब ऐसे लिखते हैं ना, जैसे आप खुद से लिखते हैं, वैसे ही आप नोट अगर आप कर रहे हो तो खुद के पॉइंट में लिख देना, आप हिंदी में लिखो, इंग्लिश में लिखो, कैसे भी लिखो, अगर आपको समझा है तो आप लिख सकते हो, ये याद रखना। अगर आपको समझा है ये चीज़ें कंसेप्ट तो आप खुद से लिख सकते हो, ठीक है।
बच्चों हमारा टॉपिक थ्री पॉइंट टू ही अभी चल कंटिन्यू चल रहा है। तो बच्चों दो चीज़ होता है, दो दो टाइप के मोशन होते हैं, याद रखना। एक होता है यूनिफॉर्म मोशन, यूनिफॉर्म मोशन, दूसरा होता है non uniform motion, non uniform motion. Okay, तो एक नॉन यूनिफॉर्म मोशन हो गया, दूसरा नॉन यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। अब देखो यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है। यूनिफॉर्म आपका वो मोशन होता है, सपोज एक बॉडी है, चल रहा है मोशन में, एक बॉडी है, कोई भी इंसान है, कुछ भी है, बॉडी है, वो चल रहा है मोशन में। बॉडी मतलब ऑब्जेक्ट, मतलब बॉडी मतलब आप समझ सकते हो कि कोई भी बॉडी, इंसान का बॉडी, ट्रेन, कार वार, जो सब सब आ गया बॉडी में, ठीक है। तो एक बॉडी है, चल रहा है वो यहाँ से यहाँ तक मोशन में है वो। अब जबकि वो मोशन में है तो वो टाइम के हिसाब से उस अपना पोजीशन चेंज कर रहा है, तभी तो मोशन में है ना। स्टार्टिंग में बताया था मोशन का डेफिनेशन, टाइम के हिसाब से अपना पोजीशन चेंज करेगा तो मोशन में है। अब यूनिफॉर्म मोशन यहाँ पे क्या होगा बच्चों कि ये जो बॉडी है, ये जो बॉडी है इक्वल डिस्टेंस कवर करेगा इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, इसको हम यूनिफॉर्म मोशन बोलते हैं। इसका मतलब क्या कि डिस्टेंस जो रहेगा वो टू मीटर कवर कर रहा है, टाइम जो रहेगा वो टू सेकेंड लेते हैं, तो इक्वल डिस्टेंस को कवर करेगा। मतलब जो अगली बार होगा, अगला सेकंड होगा, सपोज अगला टू सेकंड होगा, उसमें भी वो टू मीटर ही कवर करेगा। फिर अगला टू सेकंड, अगला टू सेकंड जो रहेगा उसमें भी वो टू मीटर ही कवर करेगा। फिर अगला जो टू सेकंड रहेगा उसमें भी टू मीटर ही कवर करेगा। तो इसका मतलब क्या है कि वो इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। हर दो सेकंड में वो दो मीटर ही कवर कर रहा है, हर दो सेकंड में वो दो मीटर ही चल रहा है या दो मीटर ही कवर कर रहा है, तो इसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्म मोशन। समझा आपको? समझा? समझा है ना? समझ गया, मतलब अब मैं समझ गया कि आपको समझ गया, ठीक है। अब नॉन यूनिफॉर्म मोशन की बात करते हैं। अब एक बॉडी है, वो भी चल ही रहा है, हैं? तो यहाँ पे क्या होता है कि वो डिस्टेंस कवर करता है, बट, बट वो अनइक्वल डिस्टेंस कवर करता है। अब मैं बात वही ले लेता हूँ, सपोज टू सेकेंड यहाँ पे, टू सेकेंड, टू सेकेंड ले लेता हूँ मैं, टू सेकेंड, ठीक है। अब वो टू सेकेंड में सपोज पहले स्टार्टिंग का जो दो सेकेंड है उसने कवर किया थ्री मीटर, फिर उसके बाद का वापस दो सेकेंड उसने कवर किया पाँच मीटर, फिर उसके बाद के दो सेकेंड में उसने कवर किया दो मीटर, फिर उसके बाद के उसने दो, दो, दो सेकेंड में उसने कवर किया वन मीटर। इसका मतलब क्या है कि वो हर दो सेकेंड में, हर इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में वो अनइक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है। मतलब जो डिस्टेंस है वो सारे इक्वल नहीं है, वो सारे अलग अलग है। हर दो दो सेकेंड में उसका जो डिस्टेंस है वो चेंज हो रहा है। तो ये होगा आपका नॉन यूनिफॉर्म मोशन। ठीक है बच्चों, समझ गया? तो इंग्लिश में उसको हम कैसे डेफिनेशन देते हैं कि Object covers equal distance in equal interval of time. और इसको हम इंग्लिश में कैसे नॉन यूनिफॉर्म को करेंगे डेफिनेशन इसका, object cover unequal distance in equal interval of time you can say, और अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम भी चलेगा, ठीक है। अब ये जरूरी नहीं है कि टू सेकेंड ही, नहीं, you can say unequal मतलब ये वन सेकेंड हो सकता है, ये भी टू सेकेंड हो सकता है, ये फोर वन सेकेंड हो सकता है, ये थ्री सेकेंड हो सकता है, नहीं ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम भी यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका नॉन यूनिफॉर्म मोशन हो गया। तो ये बेसिक हो गया आपका uniform motion and non uniform motion का अंतर। अब बच्चों क्या होता है कि ग्राफ है, ग्राफ, ग्राफ आता है, मैं इसमें आपको बता देता हूँ ग्राफ। तो uniform motion non uniform motion तो समझ गया। अब आता है पोजीशन टाइम। पोजीशन टाइम मतलब you can say displacement time का ग्राफ आता है। Graph it is very important. हाँ, आपको ज़्यादातर ये जो चैप्टर में है ना, ग्राफ इज वेरी इंपॉर्टेंट, और ग्राफ ही ज़्यादा पूछते हैं, ठीक है। और ग्राफ ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है कि समझना है कैसे उसको। तो आपके जो टेक्स्ट बुक में है यहाँ पे तीन ग्राफ दिया हुआ है, मैं इस ग्राफ की बात कर रहा हूँ। देखो बच्चों, ये जो ग्राफ है आपके, ये जो तीनों ग्राफ है ना, ये मैं तीनों ग्राफ की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये तीनों ग्राफ मैं आपको बताता हूँ क्या है ये तीनों ग्राफ, और ये तीनों ग्राफ वही डिस्प्लेसमेंट टाइम के ऊपर है। तो displacement time you can say position time graph भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। पोजीशन टाइम ग्राफ, तो पोजीशन टाइम ग्राफ है, तीन ग्राफ है यहाँ पे। अब देखो बच्चों, इसमें पहला ग्राफ ये ऐसा कुछ दिया हुआ है, ये एक्स है और ये टी है, मतलब एक्स एक्सिस पे आपका टी है, वाई एक्सिस पे आपका पोजीशन है, ठीक है। तो सपोज टाइम, टी मतलब टाइम, वन सेकेंड ले लो, टू सेकेंड ले लो, थ्री सेकेंड ले लो, फोर सेकेंड ले लो, फोर्टी फाइव दिख रहे हैं, फोर सेकेंड ले लो, ठीक है। यहाँ पे ले लो वन मीटर, पोजीशन वन मीटर पे, टू मीटर पे ले, थ्री मीटर पे है, फोर मीटर पे, पोजीशन की बात कर रहा हूँ। तो जो पहला वाला जो ग्राफ है आपके, जो पहला टेक्स्ट बुक में जो फर्स्ट ग्राफ है ये वाला, इसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो इसमें आपका क्या है कि स्ट्रेट लाइन है एक। इसका मतलब क्या है कि देखो टाइम ग्राफ के हिसाब से देखो, ग्राफ आप ध्यान से देखना कैसे, टाइम आपका वन सेकेंड हो गया, लेकिन जो पोजीशन है, पोजीशन थ्री मीटर ही है। टाइम आपका टू सेकेंड हो गया, लेकिन पोजीशन है इसके ऊपर का देखो ना पोजीशन, वो थ्री मीटर ही है। टाइम आपका थ्री सेकेंड हो गया, लेकिन जो पोजीशन है वो किस पे है, थ्री मीटर पे ही है। अरे बाप रे, फिर फोर सेकेंड हो गया, टाइम किधर है, थ्री मीटर पे ही है। इसका मतलब मुझे क्या मालूम पड़ रहा है, ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो भी ऑब्जेक्ट है जिसका मैंने ग्राफ यहाँ पे बनाया है, वो आपका रेस्ट पर है, ये समझ गए, मतलब वो मोशन में है ही नहीं। और जो भी ऑब्जेक्ट का मैंने ग्राफ बनाया है वो मोशन में नहीं है, वो एक ही जगह पर है। टाइम मेरा बढ़ते जा रहा है। अब जैसे मैं मार्क ये ढक्कन बोल दूँ यहीं पर है, टाइम मेरा बढ़ रहा है तो उधर ही रहेगा ना, जो भी मीटर पे मैंने रखा है, थ्री मीटर पे रखा है तो थ्री मीटर पे रहेगा। टाइम आपका one second, two second, three second हो रहा है, लेकिन वो वहीं पर है। तो ये ग्राफ मेरा वो डिनोट करता है, ठीक है। अब जो दूसरा ग्राफ इसमें दिया है बच्चों, वो आपका अभी मैंने ऊपर जो बताया, ऊपर क्या बताया, ये एक्स हो गया, ये टी हो गया, ऊपर ये यूनिफॉर्म मोशन की मैंने बात किया ना, ये हम लोग यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ बना रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग नॉन यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ बनाएँगे, ठीक है। ये लाइन था, लाइन था दोनों के बीच में, ठीक है, वही मैंने मारा। तो देखो बच्चे, अब यहाँ पे वही ले लेता हूँ मैं, one second, two second, three second, four second, five second, one metre, ये जीरो होता है हमेशा यहाँ पे, ठीक है, two metre, three metre, four metre, five metre. देखो जो दूसरा ग्राफ है वो ऐसा एक स्ट्रेट लाइन है, एक स्ट्रेट लाइन दिख रहा है, है ना। ये मुझे क्या बोलता है, ये यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रहा है, पहले ही बता रहा हूँ, यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रहा है ये ग्राफ। तो ये मुझे बोलता है कि मेरा जो पहला सेकंड है उसमें वन मीटर कवर किया, मतलब अगर मैं दोनों की बात करूँ तो ये यहाँ पे आएगा, यहाँ पे पॉइंट आएगा, इन दोनों की बात करूँ तो ये, ये इस पे आएगा, ये, ये जो पॉइंट है ना, ये पॉइंट, ये इसका कोऑर्डिनेट्स अब पता है ना कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालते हैं, एक्स कॉमा वाई, तो इसका मतलब two second comma two metre है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, ठीक है। तो ये आपको अब होता है पॉइंट। और इसकी बात करो तो ये यहाँ पर है, थ्री थ्री सेकेंड पे वो थ्री मीटर पे, फोर सेकेंड पे वो फोर मीटर पे, फाइव सेकेंड पे वो फाइव मीटर पे। तो बच्चों इसका मतलब मुझे क्या समझ में आ रहा है, इन दोनों के बीच में टाइम इंटरवल कितना है, एक सेकेंड, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस का डिफरेंस कितना है, एक मीटर, फिर इन दोनों के बीच में टाइम इंटरवल एक सेकेंड, फिर वो ये देखो आप, इन दोनों के बीच में टाइम, अ, अपना डिस्टेंस एक मीटर, मतलब वो हर एक सेकेंड में एक मीटर कवर कर रहा है। जैसे यहाँ पे बोला था हर दो सेकंड में वो दो मीटर कवर कर रहा है, हर दो सेकंड में दो मीटर, तो यहाँ पे भी वही हो रहा है, वो हर एक सेकंड में एक मीटर कवर कर रहा है, फिर ये वाला एक सेकंड में ये एक मीटर कवर किया, फिर ये वाला एक सेकंड में इसका जो ग्राफ देखो ये एक मीटर कवर किया, फिर एक सेकंड में ये एक मीटर कवर किया, तो वो हर एक सेकंड में एक मीटर कवर कर रहा है। तो ये यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ है बच्चों। तो यहाँ पे जो भी ऑब्जेक्ट चल रहा है, जो भी ऑब्जेक्ट चल रहा है वो ऐसे चल रहा है, ये तो दिख रहा है ना, यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है। मतलब आप बोल सकते हो कि एक, एक गाड़ी चल रही है, वो एक, एक सेम स्पीड में चल रही है, उसका स्पीड चेंज नहीं हो रहा है, you can say ऐसे एक स्पीड रख दिया वो उसी स्पीड में चल रहा है। जैसे आप क्लॉक बोल सकते हो, क्लॉक, क्लॉक वो सर्कुलर स्पीड में रहते हैं, है ना, वो हर वो जो क्लॉक रहता है, क्लॉक, वो आपका हर 60 सेकेंड में 1 मिनट होता है, है ना, हर 60 सेकेंड में 1 मिनट होता है, हर 60 मिनट में 1 आवर होता है। मतलब उसका ऐसा नहीं कि 58 सेकंड में वन, वन मिनट हो जाएगा, कभी कभी 50 सेकंड में 1 मिनट हो जाएगा, ऐसा तो नहीं होता है ना। हर 60 सेकंड में 1 मिनट होता है, हर 60 मिनट में 1 आवर होता है, ठीक है। तो वो आपका यूनिफॉर्म मोशन, वो आपका यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होता है एक्चुअली, वो सर्कल में रहता है ना मोशन, क्लॉक घड़ी की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन ये स्ट्रेट लाइन की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये यूनिफॉर्म मोशन, ये समझा, ये यूनिफॉर्म मोशन ग्राफ है। अब हम लोग नॉन यूनिफॉर्म मोशन पे आते हैं। तो बच्चों नॉन यूनिफॉर्म मोशन का कुछ ग्राफ ऐसा है कि ऐसा है, देख लो ऐसा है। तो वही मैं यहाँ पे वही लेता हूँ, 1 second, 2 second, 3 second, 4 second, 5 second. ये हो गया 1 metre, 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metre, ठीक है। आपका उसमें कुछ ऐसा कुछ दिया है, मैं ऐसे, ऐसे, ऐसे कुछ दिया है ग्राफ, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन तो नहीं दिया है लोगों ने, थोड़ा सो के सोला के दिया है लोगों ने, ठीक है, ऐसा कुछ ग्राफ दिया है। तो एक सेकंड पे वो कहाँ पर है, आपका ऑब्जेक्ट जीरो पर है। एक सेकंड में जो ऑब्जेक्ट है उसका डिस्टेंस किधर है, इसी लाइन पर है ना, जीरो पर है। ऑब्जेक्ट आपका उधर ही है एक सेकंड पे, तो जीरो बोलेंगे उसको। दूसरे सेकंड में वो 1 मीटर पे आया, मतलब ये पॉइंट रहेगा ना, तो दूसरे सेकंड में वो 1 मीटर पे आया ऑब्जेक्ट, जो भी ऑब्जेक्ट ये चल रहा है, ये ऑब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ मैं, ये बॉडी ऑब्जेक्ट कुछ भी बोलो। तीसरे सेकंड में वो, तीसरे सेकंड में वो 1 और 2 के बीच में है, ठीक है, मतलब पहले सेकंड में तो 0 पे था, गैप कितना है एक सेकंड का, एक सेकंड में वो 1 मीटर चला, ठीक है। अब ये भी गैप एक सेकंड का ही है, बट ये एक सेकंड में ये तो आधा मीटर ही चला है ना, अगला एक सेकंड में वो आधा मीटर चला, तो वही मैंने बोला था 2 सेकंड में वो 3 मीटर चलता है, तो ज़रूरी नहीं अगला सेकंड में वो ज़्यादा भी मीटर चल सकता है, वो कम मीटर भी चल सकते हैं। फिर अगला एक सेकंड में वो कहाँ गया, ये ऐसे ले लो 3 मीटर पे आ गया, ठीक है, मतलब ये 1.5 मीटर चलते अब तो, अब तो उसने 1.5 मीटर चल रही है, ये 1.5 था तो ये 1.5 मीटर हो गया, मतलब अगला जो सेकंड रहेगा एक सेकंड, उसमें जो गैप रहेगा वो 1.5 मीटर चल लिया। मतलब देखो ये एक सेकंड में उसने 1 मीटर चला, बट अगले एक सेकंड वो 0.5 मीटर ही चल रहा है, फिर उसके अगले एक सेकंड में वो 1.5 मीटर चल रहा है। आप समझ रहे हो, पहले एक सेकंड में उसने कितना मीटर चला, 1 मीटर चला, फिर उसके अगले एक सेकंड में वो 0.5 मीटर चला, फिर उसके अगले एक सेकंड में वो 1.5 मीटर चला। तो ये क्या है, ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, तो हर इक्वल टाइम में वो अनइक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, इक्वल डिस्टेंस कवर नहीं कर रहा है, तो इसको हम लोग बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म मोशन। तो ये जो तीसरा ग्राफ है बच्चों, ये थर्ड वाला, ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ है, ये यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ है और ये रेस्ट पर है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट जो भी बॉडी है वो रेस्ट पर है। ये समझ गया, ठीक है। आगे देखते हैं अभी।
तो बच्चों आपका ये जो अगले सेट अगला टॉपिक है average velocity and average speed, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं, ठीक है। Average velocity and average speed से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके बच्चों, अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ रहे हैं तो आप वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है बच्चों, और कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ क्या आपको दिक्कत आ रही है, ठीक है, क्या आपको नहीं समझ में आया, ठीक है बच्चों। तो चलो गुड बाय।